ताज़ा ताज़ा रसीला आम, सबका फेवरेट फ्रूट होता है आम, और ऊपर से ये खेत का ताज़ा टूटा हुआ आम हो तो उसकी बात ही कुछ और है। चलिए आज लेकर चलते हैं हम अपने खेत की तरफ। यहाँ हवाएं चल रही है बहुत ज़्यादा और आम ऊपर से पेड़ से टूट कर गिर रहा है। यहाँ एक चादर बिछाई गई है और पेड़ को हिलाकर आम तोड़ा जा रहा है और सारे आम इस चादर में इकट्ठा करने की कोशिश की जा रही है। ये सारी महिलाएं जो हैं पकड़ के चादर खड़ी हुई हैं, इसी में सारे आम इकट्ठे होंगे। यहाँ बच्चों ने भी पूरा आनंद लिया, उनकी अप्रोच में जितने भी आम थे उन्होंने तोड़े। देखिए बच्चे आम तोड़कर कितना खुश हैं। ये शहरों में रहते हुए ये खुशियाँ आसानी से हमें नहीं मिल सकती। ये देखिए सारे आम टूटकर तैयार है, अब इन्हें हम पकाएंगे, उसके बाद में इसका इस्तेमाल करेंगे। ये आम सारे पक चुके हैं। फिर इन्हें हमें कोई भी आम यूज़ करने से पहले उसे पानी में आधा घंटे के लिए भिगो कर रखना होता है। उससे आम की तासीर गर्म होती है तो वो तासीर चेंज हो जाती है। पानी में रखेंगे तो आम ठंडक देगा। अब कोई से भी आम के आपने रस बनाकर खाए होंगे, आम रस हापुस का चाहे केसर का, लेकिन इस आम रस के सामने सारे रस फीके हैं। तो चलिए इन्हें हमने आधा पौन घंटे के लिए भिगो देना है, फिर निकाल लेना है उसको पानी से। उसके बाद हम इसका आम रस बनाएंगे। ये जो आम होता है इसे अच्छे से घोल लिया जाता है, मतलब इसको दबा के थोड़ा सा पल्पी कर लिया जाता है मसल के इस ढंग से। फिर ऊपर से इसका टिप हटा देंगे और इस ढंग से इसमें से इसका पल्प निकाल देंगे। फिर इसे हम थोड़ा सा पानी एक वेसल में अलग से लेंगे और उसमें इसको छिलके को डालते जाएंगे। इसकी जो गुठली है वो इसमें रस में है, उसका भी पल्प निकाल देंगे हम। और इसे पानी से एक बार और अच्छे से इसमें पानी से धोएंगे, इसका पल्प और निकल जाएगा। फिर ये सारे छिलके और गुठलियाँ इसी ढंग से हम मसलते जाएंगे और निकालते जाएंगे। इसी ढंग से ये सारे आम जो हैं उनकी हमने इसको घोल के और इसकी रस निकाल ली है। फिर ये गुठलियों पे जो पल्प लगा हुआ रहेगा वो पल्प भी हमें निकालना है। ये इस ढंग से सारे डाल दिए हैं हमने, एक पतीले में सारे ये डाल दिए हैं। अब ये पानी हमने डाला था एक इसमें पतीले में, तो इन छिलकों को सभी को पानी से निकाल दिया है, तो ये सारा पल्प निकल गया है। अब इसकी जो गुठलियाँ हैं उनको भी हम पल्प निकालते जाएंगे और इस पानी में डाल देंगे। ये सारी गुठलियों को अच्छे से पल्प निकाल लिया है।
थोड़ी सी मेहनत लगती है लेकिन इसका स्वाद बहुत ही लाजवाब होता है। अब ये सारे छिलकों, ये जो गुठलियाँ थी उनका भी सबका पल्प निकाल लिया है। अब इस रस में हम मिक्स कर देंगे, ये रस में मिक्स कर देंगे हम। फिर जो अगेन थोड़ा सा पानी लेंगे हम, ये इसमें सारा डाल दिया, देखिए ये गाढ़ा हो गया है। अब अगेन हम थोड़ा सा पानी लेंगे और ये सारे छिलके और गुठलियों को एक बार, क्योंकि इनमें पल्प और लगा हुआ है, ये सारा पल्प निकल गया है। अब हम इसको छान देंगे। इससे क्या होता है, इसमें थोड़े से रेशे रहते हैं तो वो हमने छान दिया है। अब इसमें हम शुगर ऐड करेंगे। शुगर आम की खट्टेपन पे डिपेंड करता है आपको कितनी शुगर की नीड है। ये आम यूजुअली थोड़ा सा खट्टा होता है तो इसमें शुगर की क्वांटिटी थोड़ी सी ज़्यादा डलेगी। ये लीजिए, हमारा आम रस बनकर तैयार है। बिल्कुल देशी आम का रस बनाया है हमने, बहुत ही स्वादिष्ट है और कलर कितना प्यारा इसका कलर आया है। इसको फ्रिज में ठंडा कीजिए और पूड़ी, पराठे या फिर चावल के साथ में इसको एंजॉय कीजिए।